हेलो और वल्कम टू टीवी का पटाका वेल दोस्तो तीना दत्ता का इविक्षिन इंट्रिवीव आ चुगा है सामने जी हाँ बिग बॉस के घर से एलिमिनेट होने के बाद तीना दत्ता ने काफी कुछ बताया है घरवालों के बारे में लेकिन सबसे इंट्रेस्टिंग बताया उन्होंने कुछ ऐसा सुम्बल तौकीर खान के बारे में जिसके बाद फैंस भी हो गए हैरान कि आखिर टीना सुम्बल के बारे में इस तरह से बोल कैसे सकती है लेकिन दोस्तो सुम्बल से पहले शालीन भनोट के लिए क्या कुछ बोलती हुई नजर आई है टीना दत्ता बताएंगे आपको उसके बारे में पूरे विस्तार से वेल दोस्तो जब भी बिग बॉस की हिस्ट्री में टीना सुम्बल या शालीन भनोट में से किसी कभी नाम लिया जाएगा तो शायद बाकी दो का नाम यादाना लाजमी रहेगा क्योंकि बिग बॉस सोला में टीना सुम्बल और शालीन का एक अजब ही ट्रायो बन चुका है दोस्तो ऐसे में टीना दत्ता से सुम्बल तौकीर खान को लेकर मीडिया सवाल ना पूछे ये तो हो ही नहीं सकता और इसलिए जब टीना से सुम्बल और शालीन पर सवाल पूछा गया तब टीना ने ये कहा कि मैं पूरे तरीके से अपने आपको शर्मिंदा मैसूस कर रही हूं क्योंकि सुम्बल बहुत बहतरी लड़की है सुम्बल को शालीन भनौट ने बहुत बुरे तरीके से यूज किया है सुम्बल को हमेशा ही mixed reactions दिये हमेशा दोस दोस बोलके गलत तरीके से उसके पास गया और जब मेरे पास आता तो सुम्बल की बुराई करता और जब सुम्बुल के पास होता तो मेरी बुराई करता यही वज़ा रही कि लंबे समय तक मैं और सुम्बुल भी एक दूसरे को गलत समझते रहे लेकिन जब आखिर में तीना यानी की तीना के सामने जब शालीन की सच्चाई आई तब तीना ने ही कहा कि उन्होंने बहुत कोशिश की कि सुम्बुल से दोस्ती हो लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी गेम बहुत आगे बढ़ चुका था और अब सुम्बुल का किसी भी तरीके से हमसे बात करना ना उसके लिए ठीक होता ना हमारे लिए हलाकि अब मैं घर के बाहर तो आ गई हूँ लेकिन मैं आकर सबसे पहले सुम्बुल के पापा से जरूर मिलना चाहूँगी और पूरे तरीके से सारी गलत फैम्यों को क्लियर करूँगी सुम्बुल बहुत ही अच्छी अक्ट्रेस है और मैं यही उमीद करती हूँ कि आने वाले टाइम में उसका करियर बहुत आगे जाए सुम्बुल सच में मुझसे भी बहतरीन अक्ट्रेस शाबित हो सकती है क्योंकि हम तो अब ज़ाकर बिग बॉस के घर में आए है और सुम्बुल पहला सीरियल करते ही बिग बॉस में पहुँच गई तो आप जानते ही है कि उसमें कितना टालेंट और कितना पोटेंशल है वेल दोस्तो सुम्बुल के लिए इतनी तारीफ है वो भी टीना दत्ता क्यमू से यह सुनकर फैंस तो पूरे तरीके से हरान हों गए क्या कहेंगे आप हमें अपने व्यूस कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूले